बीसीय ने वं बीटीपी ग्रूप के संस्थापक सिराज शेक के जन्मदिन के उपलक्ष में हस साल की दरहा इस बार भी नीशुलक आरोगी शिविर का आयोजन वेबने चर्णों में किया जा रहा है इसी के तरविवार को सुमवारी कॉटस देत एपीजे अब्दुरकलाम ला झाल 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 कि अग्या उगे और खुरेंगा। बीसीन एवं बीटीपी ग्रूप के संस्था पाक सिराज शेक के जन्मदिन के उपलक्ष पर आज एक बार फिर मुफ्त आरोग शिविर का आयोजन किया गया है अभी हम मौजूद है सुमवारी कौटर परिसर में जहां पर इस भव ये आरोग शिविर का आयोजन किया गया है आप मेरे पीछे नजर गुमा कर देखिए कि यहाँ पर भारी संख्या में नाग इस आरोग नीशुल्क आरोग शिविर का लाब उठाने के लिए यहाँ पर उपस्तित हुए है हर बार की तरह अजबार भी शहर में लगतार इस तरह की आयूजन किये जाते हैं जहाँ पर इसी तरह के नीशुल्क चिकितसा शिविर का आयूजन किया जाता है आज के इस शिविर में यहाँ पर मुफ्त चश्मों के साथ साथ मुफ्त नेत्र तपासनी याने मुफ्त आखों की जाज भी यहाँ पर की जा रही है जहां अभी देख सकते हैं कि यहाँ पर बुज़ुर्गों से लेगर बच्चों तक की आखों की जाज की जा रही है इसी के साथ ही यहाँ पर खून की जाज भी लोगों की की जा रही है इसी के साथ ही यहाँ पर जो बच्चे है बच्चों के लिए यहाँ पर उन्हें मुफ्त किताबें भी बाटी जा रही है तो आईए यहाँ पर कुछ लोगों से बात करेंगे और जानेंगे इस शिविर के बारे में और किस तरह नागरिक इस तरह के आयोजन से प्रसंद होते हैं और किस तरह वो इसका लाब उठाते हैं जानेंगे आज के इस वीडियो में कर दो "...वीडियी थीडियो प्रसंत हैं जानें झाल उल्डियो होते हैं जाल। इस शिविर के आयोज़न पर हम इस शिविर के जो आज आयोज़क है संजयल हानी जी से उनसे जानते हैं कि आज इस आयोज़न पर किस तरह इसको सवलतात बना रहे किए क्या क्या कारी किये जा रहे हैं और किस तरहा आने वाले साथ तारीक को भी जो शिविर का आयोजुन किया जाएंगे उसके बारे में क्या बता नहीं है। और किस तरहा आने वाले साथ तारीक को भी जो शिविर का आयोजुन किया बता नहीं है। साथ ही हर साल हम गुरु पूर्नोमा के उपलक्ष में और इनके जनन्दिन के उपलक्ष में निशुल का बच्चों को जो किताबे बाट्टे हैं। बच्चे हैं उनको किताब का वितरन किया गया। सब्सक्राइब गया। इसमें कुछ कीज़ी भी प्रकार का शुलक नहीं है और इस शिबीर से ज़्यादा से ज़्यादा लोगों ने लाब लेवे मैं ऐसे विनेंती करता हूँ बीसेन बीटीबी गुरूप का भी धन्यवाद करना चोड़ता हूँ कि ऐसे सामाजी कारिया मानेने सिराज भाई शेक इनके मादम से होते रहते हैं और उनको जनम दिंग की आने जनम दिंग की देर देर सारी हमारे सार्तक बोधिश्य संस्ता संद गुला बाबा भक्त परिव बार विश्व सांती सवाज समीति के देता हूँ और बहुत बहुत धन्यवाद सिराज भाई हर साल बीसी एन और बीटीबी ग्रूप के संस्थापक सिराज शेक के जर्मदिन के उपलक्ष में इसी तरह कई चरणों में लोगों के समाच के उत्थान के कारिके चलते इस तरह करकी देखा करना और आज बीटी ऐसाओं व एहला जाएगा जहां पर लोगों को मुफ्तित चश्में भी बाटे जाएगे और आज के इस को मिल रहा है की छोटे से बच्चों बहना किताबे बाटी बाटी गई है अब यहाँ पर अभी आरोगे शुविर चल रहा है. सुबा से इस आरोगे शुविर का आरम हो चुका है. आभी विभारी संख्या में यहाँ नागरिक इस आयोजन का लाब उठाने के लिए उपस्तित है. पेटीबी ग्रूप के तरफ से मैंने अपने आखों के चांच करवाई है अभी भी कर रहा हूँ और उसके पहले भी बहुत बार इनके तरफ जो भी मेरे मम्मी का या किसी का भी operation कर रहा है इस एरिया में सार्तक ग्रूप और बीटीबी ग्रूप हर बार सिराशीक जी ये कारेक्रम का आयोजन करते रहते हैं और यह आयोजन बहुत अच्छे तरीके से और बच्चों को कुछ किताबे वगरे यह सब उनके आयोजन में करते रहते हैं मैंने अपने मम्मी की जाच करवाई यह हैं जिसमें मैंने उनके आखों का जो है वो प्रॉलम बताया हैं और जो है उनका शुगर और बीपी का वो भी बताया है जैसे लास्ट टेम गुलाब बाबा शिविर हुआ था वहाँ पर भी गया था वहाँ पर ड्राइंग की सपर्था अगरी भी थी तो मेरे दो लड़के हैं उनको भी वहाँ लेके गया था काफी अच्छा है और ऐसा हमेशा होते रहें यहीं मैं कैद हो वस मेरे पीछे नागरी को की भी लगी हुई है यहाँ पर अब तक लोग यहाँ पर इस शिविर का लाब उठाने के लिए मोज़ों देता है यह कुछ लोगों से बात करते हैं और जानते है इस आयोजन पर क्या चीज़ा करवाने के लिए पाइब गया है कि लगे वी पर अच पहली बार आई है इससे पहली भी जवागों होते रहे हैं आप यहां पर आता है आज आप यहां पर किस चीज सेजु कर आदे कि कर बने कि circ जार्च जो है यहाँ पर करवाने के लिए लोग जादे से ज्यादा मौजूद है कई तरह के शेविर के आजुन के सासाथ यहाँ पर अभी आप देख से लोगों की मुफ्त ब्लट चार्ज भी यहाँ पर की जा रही है BP शुगर भी जाच यहाँ पर की जा रही है ब्लट जो है हमारे पुरे शरीर में मौजुद होता है एक एहम हिस्सा है लेकिन इसमें जो विमारी पनप्ती है हमें उसका पता नहीं चल पाता है तो इस तरह कि अगर हम समय समय पर उसकी ब्लट की जाच करवाते रहे तो हमें अपने अंद्रून में क्या चल रहा है इसके बारे में हमको जानकारी मिलेगी तो यहाँ पर ब्लट शुगर का जाच की जा रही है इसके साथ ही यहाँ पर अभी BP भी चेक किया जा रहा है तो अभी हम यहाँ पर मौजू डॉक्टरों से जानते है कि अब तक सुभा से यहाँ पर कितने लोगों ने अपना जाच करवा लिया है अभी तक तो 49 लोगों ने जाच करवा लिया है अभी और पेशन आने वाले 50 हो जाएगे अभी तक हमें लगता है कि हमारे जो बाहरी अंगे है अभी तक 50 हो गए है अभी तक 50 हो गए है अभी 50 है तो आप किस तरह जाच करते हैं उसके बारे में थोड़ा आप समझाएगी पहले तो हम उनकी बेपी ट्रेक करते है उनकी बेपी हाई है है लोगों है वो उनको बताते है उसके बाद अगर उनको शुकर की कुछ प्राबलम ein तो शुगर भी टेस्ट करके देते हैं और वो ये सारे टेस्ट हम फ्री में करवा देते हैं तो क्या लगता है कि जो BP शुगर की बीमारी है वो किस आयू वर्ग के लोग में जादा देखने को मिलती है लेकिन अभी कुछ टेंशन के काराण अपने यूवा पिड़ी है उनमें भी थोड़ा ट्रेस के वाज़े से BP की प्रॉब्लम आ रही है तो क्या आप यूवा उसे भी कहना चाहोगे कि समय समय पर अपनी जाच आपको भी करवाती रहनी चाहिए उनको उसके वारा में पता चलता रहेगा कि उनको कुछ बीमारी वगर है क्या इस सब उनको पता रहेगा धन्यवाद आपका तो जिस तरह भी हमने हमें बताया गया तो सिफ वरिष्ट लोगों को ही नहीं बलकि आजकल यूवा पीड़ी को भी हमें देखने को बिल रहा है कि BP शुगर जैसी प्रॉब्लम समस्याय उन्हें पड़ रही है तो इस तरह कि जब आयोजन किये जाते है तो जिम्मेदारी है नागरीकों की कि वो इसका भारी संक्या में लाब उठाए और अपनी अच्छे से सभी रोगों की जाच कराए ताकि उन्हें पता चले कि उन्हों किस तरह पूरी तरह स्वस्त है या फिर नहीं मैं अभी आखी जाच कर रहा हूं अपने वाले बाद में शुगर की जाच करूंगा अभी की जाच करूंगा इंजियोग्राफी का जो भी है वो स्ट्रीट करूंगा या पर चार बार मैं आखी जाच कर चुका हूँ और जाच करने के बाद कुछ कुछ जो चश्मे हैं अब देखता हूँ और दूसरा चेस्मा कुम सा मिलता है यह दिखने आया हूँ मैं यहापे और सीराज भाई का जो काम है बोत अच्छा काम है जो सीविर ले रहे हैं उदर सुधा कोड़े के आभी सीविर लिया तो ने कल बोत बड़ा शीविर हो गया यह भी बोत बड़ा कर दो बोत बोत बड़ा है जब है जब सुधा है झाल झाल अभी हमारे साथ वरिशु पत्रकार देयर शंकर तिवारी जी भी मौझूद है जो यहाँ पर इस शिविर की में उपसित होकर यहाँ पर अपना चेक अप कराकर इसकी और जो है कीमत बढ़ा रहे हैं तो हम उनी से जानते हैं कि आज उन्होंने किस तरह अपना चेक अप करवाया और उसके बारे में और क्या जानकरी देंगे वो सिधे उनी से जानते हैं मैं वैसे जानता हूं कि महनि इस राजभाई शेक अकसर ऐसे सोचल काम किया करते हैं सामाजिक कारिक किया करते हैं और आज यहाँ पर जो महाशिवर लगा है तो उसका लाब मैंने सोचा के मैं भी लेता जाहूं मेते घर का काम है और इसलिए मैं आया और आपनी आखें भी चेक करवाली है और मिर्चिती मुझे दोचाजिन में चेश्मा भी मिल जाएगा सबसे पहले मैं मानिय शिराज शेक भाई को जनल दिन के डेल सारी बढाईयां देना चाहूंगा और मैं जानता हूं कि वो अकसर इसी तरीके के सामाजिक कारे करते रहते हैं लोगों समाज के प्रति जो भी उनकी जिम्मेदारी है उनका निर्वा बखू भी गया करते हैं और आज भी जो महाशिवर मुझत वितरिम चेश्मे का और अन्यत जाज का लगा हूँआ है वो मिश्ची ते सरार नहीं है और इसी तरह भविश्य में भी इस राजबाई समाज कारी इसी तरह से करते रहेंगे इस आशा के साथ उनका अभिनानन करता हूँ तो यह आज हमने यहां पर इस से शिवर में अज हम मौझी थे जहाँ पर हमने देखा कि किस तरह भारी संख्या पर अपना लाब उठाया और मैं आपको बता दू कि साथ तारी को भी एक भवी आरूगी शिवईर का अज़ग किया जाने बाले हैं उसी तरह के और भी आयोजन उस भव्य शिविर में आयोजित होने जवाले हैं तो जरूर साथ तरीकों भी इस आयोजन में आप शामिल होकर उसका लाब उठाइए तो यह थी आज की हमारी ग्राउंड रिपोर्ट केमरामेन अजित कुर के साथ अक्सावी दंसारी बीसे नियूज नाकुर